अलो फ्रेंज असलाम वालेकूम आज आपके साथ शेयर करूंगी बैगन के भजे की रेसिपी बैगन के भजे कहिए या पकोड़े कहिए एकदम मज़ेदार फूले फूले पूरी की तरह खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में भूत ज़्यादा इजी है तो जरूर से ट्राइ करना इस रमजान में इस रेसिपी को ट्राइ करना बैगन के भजे को भजे सबके फिवरेट होते है तो चले फिर बनाना शुरू करते है बिसमिलाय रख्मानिर रहीम ये एक कप मैंने बेसन लिया है पूरा भर के लिया एक कप इसमें वन एन आफ टीस स्पून पिसा भुणा जीरा पावडर, वन टीस पून गरम मसाला पावडर, वन टीस पुन धनिया पावडर और एक कप भरके कोतमीर फ्रेश बारी कठावा और वरंफ हाफ टीजपून चाट मसाला अब सबी चीजों को मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक मीडियम साम घोल बनाएंगे याने consistency इसकी हमें एकदम ना पतली याने रनी भी नहीं होनी चाहिए और या ज्यादा थीक भी नहीं होनी चाहिए इस तरह से क्या हम coating बराबर उसके उपर हो सके उस तरह की consistency इसे आदे घंटे के लिए हमें छोड़ देना है आदे घंटे के बाद इसे हमें बहुत अच्छी तरह से फेटना है पाँच से साथ मिनिट तक अच्छी तरह से इसे फेट लेना है तो इस तरह से फेटने से हमारे पकोड़े बहुत ही ज़्यादा soft crispy बनके तियार होगे और फूले फूले से तियार होगे तो इसे हाथों से फेटना है मैंने हाथ अच्छे से धो लिए थे तो देखिए इस तरह की consistency होनी चाहिए यह इस तरह का बड़ा सा बैंगन लेना है हमें बड़ी size का और इस तरह से हमें से cut कर लेना है बैंगन को और इसकी thickness थोड़ी medium याने ज्यादा पतली नहीं ज्यादा मोटी नहीं medium होनी चाहिए thickness तो यह बैंगन आदा खराब निकला था तो मैंने इसे बीच में से cut कर लिया है देखिए इसमें से बीच से खराब हुआ था तो मैंने आदा निकाल लिया अब इसे हम बीच से खराब निकालके मैंने फिर से इस तरह से cut कर लिया है बहुत ही मज और मसाला पूरा रेडी रखना है, उसके बाद ही हमें इसे कट करना है, इस तरह से तेल हमारा अच्छे से गरम होना चीए, और थोड़ा खुला बरतन लेना है, मैंने साइस के साब से मेरा बरतन छोटा पड़ गया, इस तरह से हम बैंगन को बेसन में डिप करके इसे हमें कोड़े, इसी तरह से हम सेकेंड बैज भी फ्राई कर लेंगे, एक बैंगन के लिए एक कब बेसन का नाप एकदम परफेक है, और साइज इस तरह से अगर आपने ये बड़ी साइज लिए है, तो उससाब से आपको बेसन की कॉंटिटी लेनी है, और आप बड़े ही बैंग लेना क्योंकि ये बहुत जादा टेस्टी लगते हैं और साफ अंदर से दम साफ लगते हैं खाने में, उपर से क्रिस्पी फुले फुले पूरी की तरह ये बनते हैं, जरूर से ट्राई करना बहुत मज़ेदा रेसिपी है, सबको पसंद आएंगी, देखें कितने फुले फ सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना ना भूलना ताके जब भी वीडियो अपलोड करूँ, उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके, देखें कितने मज़े के लग रहे हैं, देखते ही मूं में पानी आ जाता है, एक आपको तोड़के भी बता दियू, बहुत से एक दम सौफ्ट भूत ही मज़े के लग रहे हैं, इसे आप चटनियों के साथ सर्फ कीजिए, मैंने एक्चुली जली जली में थी तो मैंने नहीं बनाई चटनी, इसे हरी चटनी के साथ आप सर्फ कीजिए, बहुत ही जादा ये मज़े के लगते हैं, तो चले फिर मिलती वने र statistically sad. Bye-bye.